इंडियन कॉंसिल आफ मेडिकल रिसर्च नई दिल्ली इनकी ओर से चलाए जाने वाले कीवग लोबी नोप्यांथी सैटलाइट सेंटर का शुभारम वीदरप में पहली बार चंदरपूर में 25 अक्तूबर को हो रहा होकर इस शेतर के मरीजों की जरूरत को ध्यान में रखते हुए यह केंद्र वर्दान साबित होगा ऐसी आशा केंद्री रसायन एवं उर्वरक राज्य मंत्री श्री हंसराज अहीर ने आयजित पत्र परिशर् उद्गाटन होगा चंद्रपूर जीले के गल्चुरुली यवतमाल अमरावती नागपूर वर्दा भंडारा गोंदिया इस विभाग में जो सिकल पेशंट है साधी थैलेसीमिया हीमोफेलिया पेशंट भी बड़े पैमाने पर है इन मरीजों का प्रमान उप्चार वो रो अंगरिकों के लिए निशुलक स्वास्त जाजव उपचार शिवीर का भी आयजन किया गया है इस सेंटर का उद्गाटन सावंगी के विनोबा भावे मेडिकल कॉलेज के संसापक अध्यक्ष पूरसांसत दत्ता मेगे इनके हाथों किया जाएगा अतिति के तोर पर राज् वस्तिती रहेगी इस वक्त पत्र परिशद में केंद्रियर रसायन एवं उर्वरक राज्यमंत्री श्रीहंस राजहीर, डॉक्टर एमजे खान, डॉक्टर मंगेश गुलवाडे आधी की मवजूदगी रही आपर रिन्यूशन करो, जा चिकानी आता है, इस सेंटर शुरू होता है, कंची स्तार के ला इसस्तारी, अचाहिए हमोग्रोबी नाइक पैथी, सेट्रियर शेंटर, ये आईशे मार्ग, जे शेंटरल गुवर्मेंट ची कुप मोठी सांचता है, मेडिकल मेंदे रिसर्च क जो विशे है, ते अचाहिए अंतरगर्त महाराष्ट में एक ब्रेंच आए, ये नाइए आईएच, इत्तिया माद्य मातून नाइएच, नेशनल इस्टिटूट अप इमीनो इमेटोलगी, इमेटोलगी, जोलाए, आईशे मार है, आईशे मार के जा माद्य मातून है, इत् अचाहिए आपना प्राइमेरिस तरहावाद है, या रिस्टर्च काम सुब जाले हुई, पन्चिस तरह के पासे काम हुई, या अचाह अचाहँ आपन शुवरम बकर होता हुँआ होको, निया माद्य मातून सिकल सेलत नहीं, सिकल सेल, खैली सिमिया, थिमिप्लियो, ते ती तीनी आजार ने रखता से फार गंबीर है, यह तीनी आजारा हुआ कि एक्टिकानी काम चाल हुई, सुरुवतिला अवश्यक अस्तली उपकरना, जामने योटर पुर्सीस वगरे करना करता, पाने इस्क्रीमी या करता लागनारे सर्व एक्टिके एक्टिक में डाले लाए, अनिस चेल काम दर शुगू करता है करता, जो शोबारम मदधरीता हुआ हुआ है, इसेंटर एक्टिक अती महतपूर्ना हाविशे आए, यह माद्ने मातनों ना देशा आखता ची आजार जाहे, जोब जाना नसे, तो मैं आजा जिए नास्तो, यापलाला सांगाजी अदा ज फ्रेण की सुड़ेवान आपका अ'llा या भागामने कूप मोट्धा प्रह्ण सीकल से ला है, अनि हेमोफिलयाजी वखाभ फूब रुबना है थे, हाई, अक आजा राशा जंबीर आजो आज आज़े आज़े ज़ना नो कम प्रों। कि यह था रक्तस्राव जो हो तो प्लेटलेग डाउन होता है था मतने तो जी उगया ना उसकता है मैं अशा ही रुगनारमार एक तेका ने उप्चार आनी तेचा रिसर्च जोनी काम चालती है यह सर्व गुष्टी द्याना दियों कि अपनला प्रत एक चांग लाइटे का ने उप्योगी लिया सेंटर्चा यह देंगू जार का आजात है अमने प्लेटलेग डाउन जिवां होता है त्याचे आई तेके ने अपनला काउंट करता ही आनी त्याचा पनला रखता तपासनी तफ पूरु शक्ता है अगेरे हमने क नहीं है एक चैलेंज श्विकारों ने भारत सरक्कार ने एक उपकरम हाती गतला होता है त्याला आप चंदर पर ने शुब होता है त्याचे आपके लामी है ठीकानी तर्चा उप्धाकन करो शुबारंबा करो टीवी हॉस्पिटल चा मारिचा जुने अमार्ट के वाइट काम पूर्ण धाले लाएं त्यामादे धाटन प्रस्णागावार अपने धाटक मनून आपन दक्टिगानी दक्ता जी मेगिया ना भलो लाएं त्योते ख्याम गेना तक दिवाजबत चालेल ख्याम और शगले रुगना तैंचे पेरेंट यनाही तपासिन अंतर मारदशन ह अधनीन हौल मदे भी अनि त्याकिन आठीकानी दीवी दिविशावार करना टीचीन हुए तो उदना तपासिन हुए तो उदना नाहोश्यक आउश्यक आउचोदा मी मौपत द्यो और बहुश्याम अधे अधे सर क्याता सिकल सेल साथ का आजार दू अधे जॉइंट अधे जुआ तो एक महत आता है कि य कि अनियों हमोफियल कि सब्सक्राइब आचे पार जाएचोदा तो उदना नाही हो आजे जे शीपिर अधास ताहि पर नती ये जे सेंटर आना ये सेंटर चे मूल जे बेसिक इंटेंशन साहत ते नंबर वन था नियुश्यक आजिज द ट्रेंड कॉंसलर्स आहे तो ते पूर्ने इंफर्मेशन कुंते मैरेजबल कपल कि हुआ मैरीड कपल्स कि हुआ एक मूल असलियावर जी कॉंसलिंग कर रा लगते हैं बिमारे मदे हैं सब्सक्राइब ट्रीटमेंट नहीं है प्रिवेंशन असे एक मात्र उपाया है तर त्या लोगों कॉंसलर्स ट्रेंड कॉंसलर्स बसना एक पहला दूसरा जहाँ हैं जोगों फिल्ड मदे पूर्नर रिसर्ज करती हैं ज्या बीमारते लेक्राइब अधा अजुन मेडिशिन पूर्ण पने का निगा लेना है कारन रिसर्च कोनी खुब ताक्ति न कह लेना है ज़ा पूर्ण जिए प्रवाने जाओं रिसर्च करते हैं तीसरी घोष्ट मैजे हैं यह सेंटर पक्त चंदरपुर की वाँ घर चुरुली जिल्ले परेंटर शिमीत नहीं है अद लिस्ट विधरवादी लुढ देनले पटाया दोगोल, या उंचार फेज, भीएंट है लुद्पराया थे विदरवाद पास तो है लुद्फर्वीं तो हम पॉर्शा फेजर बाद दो धीन महिना नंतर अपिक्षित आ है कि अंतीनेटल डाइग्नोसिस तो अंतीनेटल कारण आज जर तो एका तया परिवारात एक मूल आहे सिकल सेल चा कि मा थालेस्मी आचा अनि ती बाई जर पुर्णा गर्भवती होते तर ते दूसरों पोटात असलेला मूल तयाला ही बिमारी आहे क्यों नहीं हे माहित करने साथी एंटी नेटल डाइग्नोसीस करना एकदम कारण जर त्या पोटात असलेला गर्भातला बेवी ला सपोस्ती बिमारी आहे तर मकती प्रिग्नसी कंटीन्यू कराईची नस्ते क्यों मा केलिया नी दुर्भाग्यान सपोस्ती डिसीस पेशन निगाला तर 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 आसो तो मनुन अंटी नेटल डाइग्नोसीस हे है सेंट रक्तस्त्रावची बिमारी आसते हैं तो यह जी इतके महाग इंजक्शन असता है हीमोफिलिया है ची छूटी से असोशेशन नगपुर ला आहे पन अपले इतनों होती पेशन्स अपले इतन देखे लाए तो हैंजे इंजक्शन्स महाग असता थे अपन बेयन सा प्रतना र प्रतना इंजक्शन्स अफे चैन्स असता है हीमोफिलिया हैंजक्शन्स